आपकी तरफ से ढेरों ऐसे कमेंट और मैसेज लगातार मिल रहे हैं कि कंफ्यूजन हो रहा है, और वो कहां, और कंफ्यूजन बजट सेगमेंट में भी और प्रीमियम सेगमेंट में भी, दोनों जगह पे है। और सारा मामला है action camera से रिलेटेड। बजट सेगमेंट में इतने एक्शन कैमराज हैं, वहां कंफ्यूजन है, और प्रीमियम सेगमेंट में सेल ने सिस्टम सारा खराब कर दिया, क्योंकि यहां पे प्रीमियम क्वालिटी के कुछ एक्शन कैमराज आपको ऐसे रेट में मिल रहे हैं कि चूज करने में ही कंफ्यूजन हो रहा है। और किसी तरह का कंफ्यूजन ना रहे इसलिए मैं पहले ही बता देता हूं कि इस वीडियो में सिर्फ मैं एक्शन कैमराज को लूंगा, किसको क्या चाहिए वो अगले वीडियो में कवर करेंगे। यहां पे हम प्राइस वाइज देखेंगे कौन सा action camera आपके लिए परफेक्ट हो सकता है। ध्यान रखिएगा एक्शन कैमरास। इस वीडियो में हम बजट सेगमेंट से लेकर प्रीमियम सेक्शन तक सभी एक्शन कैमरास को कवर करेंगे और हर बजट के लिए देखेंगे कि कौन सा एक्शन कैमरास आपके लिए परफेक्ट रहेगा। शुरुआत करते हैं सबसे कम बजट से ही, अंडर 5000। तो अंडर 5000 कौन सा action camera ऐसा है जो आप ले सकते हैं? एंड द आंसर इज कोई नहीं। गलती मत कर देना बजट सेगमेंट में अंडर 5000 कोई भी action camera खरीदने की, आपके पैसे ही बर्बाद होंगे, वो चाहे सेल में हो कहीं पे हो, आपको अंडर 5000 कोई action camera नहीं खरीदना है। कंफ्यूजन दूर। अब उससे ऊपर चलते हैं 5000 से 7000 की रेंज के अंदर। तो यहां पे एक ऐसा action camera है जिसकी स्क्रीन टच स्क्रीन नहीं है, परंतु उसकी वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छी है। 4K 60 FPS पर यहां पे स्टेबलाइजेशन मिल जाता है और वो action camera है izi click. उसका रिव्यू मैं चैनल के ऊपर कर चुका हूं, वो वीडियो आप देख सकते हैं और उसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है, कैसा आपके लिए परफेक्ट रहेगा, वो चीज चूज कर सकते हैं। अब किसके लिए है ये action camera? सिर्फ और सिर्फ जो मोटो व्लॉगिंग कर रहे हैं और उनको सिर्फ स्टार्टिंग में एक बार कैमरा चाहिए, उसके अलावा उनको उस action camera के साथ कुछ नहीं करना सिवाय मोटो व्लॉगिंग के, तो ये बेस्ट कैमरा रहेगा। अब यहां पे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है कि ये ले वो ले, बेस्ट मैं बता चुका हूं। लिंक मैं यहां इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल दूंगा और आप WhatsApp चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे मेरी कोशिश है कि हर प्रोडक्ट का लिंक, अपडेटेड लिंक आपको मिलता रहेगा, तो इसलिए WhatsApp चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। WhatsApp चैनल का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलता है। अब बढ़ते हैं इससे नेक्स्ट रेंज के अंदर, 8 से लेकर के दस हजार रुपए की रेंज के अंदर। तो 8 से लेकर के दस हजार रुपए की रेंज के अंदर बहुत सारे एक्शन कैमराज हैं। कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना वो चीजें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जितने भी माइक्रो यूएसबी पोर्ट के साथ आपको एक्शन कैमराज मिलते हैं नहीं लेने, वो आज के रिकॉर्डिंग नहीं, नहीं लेने। दूसरा, जिनके अंदर 5K 30 FPS नहीं हो, या दूसरे वर्ड्स में कहें कि 4K 60 FPS आपको नहीं मिले तो नहीं लेना। 4K 60 FPS के ऊपर यह भी ध्यान रखें कि स्टेबलाइजेशन जरूर रहे। तो यहां पे आपको बहुत सारे एक्शन कैमराज मिलेंगे जिनके अंदर यूएसबी टाइप सी की पोर्ट है। तो इस सेगमेंट में ऐसे बहुत सारे एक्शन कैमराज हैं जिनके अंदर ये सारी की सारी खूबियां हैं। और नेक्स्ट चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो ये कि स्टेबलाइजेशन कैसा है और लो लाइट परफॉर्मेंस कैसा है। ऐसे कई सारे एक्शन कैमराज को हम यहाँ पे रिव्यू कर चुके हैं, अंडर 10,000 की मैं बात कर रहा हूं, जैसे कि IZI ONE, HINISO, digitek, And there are so many. तो तीन ये एक्शन कैमराज थे इस बजट सेगमेंट के अंदर जिनके अंदर काफी अच्छी वीडियो क्वालिटी मिलती है, परंतु izi ONE की यहाँ पे बात करें तो वो बेस्ट क्वालिटी की वीडियोस देता है, लो लाइट के अंदर भी और इवन डे लाइट के अंदर भी। स्टेबलाइजेशन भी उसका बहुत अच्छा है। और hiniso, इसमें भी आपको सारी चीजें बहुत अच्छी मिलती हैं। digitek के अंदर लो लाइट परफॉर्मेंस थोड़ा सा अच्छा नहीं मिलता, फोकसिंग इश्यूज हैं। तो बचे अपने पास दो कैमरे, izi ONE और hiniso। अब यहाँ पे क्या सीन है, ध्यान से सुनना। सेल के अंदर izi ONE का प्राइस डाउन आएगा, लगभग साढ़े आठ हजार रुपए के आसपास आपको देखने को मिलेगा। अंडर टेन थाउजेंड नहीं रहा, ये बहुत नीचे जा चुका है, तो इसलिए ये एक बेस्ट डील बन जाती है। दूसरी तरफ hiniso है, परंतु उसके साथ सबसे बड़ी समस्या आती है स्टॉक अवेलेबिलिटी की, और प्राइस भी थोड़ा सा हाई रहता है, कई बार तो अबाउट टेन थाउजेंड भी चला जाता है। तो आपको सोचने की जरूरत नहीं है, आंख बंद करके izi ONE उठा लीजिए। साढ़े आठ हजार रुपए में इससे बढ़िया आपको action camera नहीं मिलेगा। हालांकि इन सभी एक्शन कैमराज का रिव्यू भी मैं चैनल के ऊपर पहले कर चुका हूं, आप वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। परंतु एक और खतरनाक कंफ्यूजन है, वो है अबाउट टेन थाउजेंड और पंद्रह हजार रुपए तक की रेंज के लिए। तो यहां पे ऐसा कोई budget action camera नहीं है जो आपको अच्छी क्वालिटी दे देगा। परंतु आप यहां पे कह सकते हैं कि akaso के दोनों ही सेवन इसी रेंज के अंदर आते हैं, ये तो hiniso भी इसी के अंदर आता है, और इसके अलावा SJCAM का C300 भी इसी रेंज के अंदर आता है। उनके साथ क्या प्रॉब्लम है कि वीडियो क्वालिटी भी अप टू द मार्क जो प्राइस है उसके अकॉर्डिंग फिट नहीं है, क्योंकि आठ हज़ार रुपए का, साढ़े आठ हज़ार, नौ हज़ार रुपए का जो izi ONE आता है वो उसको बीट कर देता है वहां पे। उसका कंपैरिजन वीडियो जल्द ही मैं लेके आऊंगा। अब प्रेजेंटली मैं आपको जो लाइव स्ट्रीम हुई थी उसमें मैंने आपको दिखाया भी था कि दोनों की क्वालिटी में बहुत अंतर है। तो इन दैट केस वहां पे जब आप, आपको साढ़े आठ हज़ार रुपए के आसपास मिलेगा तो आप तेरह या चौदह हज़ार रुपए की चीज़ क्यों लेंगे। परंतु यहाँ पे फिर भी दो कैमराज बच जाते हैं, akaso का brave 7 और brave 7 le। Brave 7 के साथ समस्या साउंड क्वालिटी की थी, अदरवाइज वो पानी के अंदर डुबोएं कैसे भी करें वो BEST Action CAMERA वहां पे हो जाता है। परंतु सबसे बड़ी समस्या आती है कि उसकी स्टॉक अवेलेबिलिटी की, वो नहीं मिलता। अब बारी आती है सेवन ई की। सेवन ई के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छा एक्शन कैमराज है, अगर आपको मिल जाए तो ले लेना, नहीं मिलता है तो मैं यहां पे कहूंगा आप अपना बजट कम कर लो और izi ONE ले लो, आपके तीन चार हजार रुपए बचेंगे, क्योंकि वही क्वालिटी तो आप लेने वाले थे पंद्रह हजार के अंदर, लगभग वैसी क्वालिटी वो भी मिल जाती है। अगर मिलता है सेवन एल ई तो ले लेना। उसके अलावा यहां पे कोई रेंज नहीं है। बेटर ये होगा कि प्रेजेंट टाइम में आप थोड़ी सी अपनी रेंज बढ़ा लें, अगर पंद्रह हजार तक आ चुके हैं तो उससे थोड़ा सा ऊपर निकल जाएं। अब ऊपर निकल जाते हैं तो फिर आता है पंद्रह से लेकर के बीस हजार रुपए की रेंज में। इसमें कोई बजट वाला मामला नहीं रहता, यहाँ पे फिर हम बजट छोड़ के थोड़ा आगे की तरफ निकलते हैं प्रीमियमनेस की तरफ। तो पंद्रह से बीस हजार रुपए की अंदर, रेंज के अंदर किसी टाइप का कोई action camera आपको खरीदने के लिए अवेलेबल नहीं है। हाँ, उसके नजदीक लगता है चौबीस हजार रुपए के अंदर DJI का ओस्मो पॉकेट 2, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सिर्फ एक मॉडल है जो मिलता है वो आप देख सकते हैं, परंतु वो मोटो व्लॉगिंग या उस तरह की चीजों के लिए यूज नहीं किया जा सकता। वो आगे वीडियो में बात करेंगे कि वो क्यों परफेक्ट नहीं है। मैं यहां पे सिर्फ एक्शन कैमराज की बात कर रहे हैं। अब बारी आती है प्रीमियम सेगमेंट की, अबाउट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड।
जैसे तैसे करके आप अपना बजट बढ़ाते हैं, पच्चीस हजार रुपये या उससे आसपास तीस हजार रुपये की रेंज में अपने आप को रखते हैं और फिर देखते हैं कि हमें एक ऐसा action camera चाहिए जो हर जगह पे फिट हो। और यहाँ पे कंफ्यूजन बढ़ा दिया इस सेल ने। सेल ने कंफ्यूजन क्या कर दिया? अब यहाँ पे मुझे बार-बार मैसेज मिल रहे हैं दो तगड़े एक्शन कैमराज के लिए, एक gopro और दूसरा ओस्मो एक्शन। अब यहाँ पे अगर सेल में देखें तो gopro hero 9 27,000 के आसपास मिल रहा है, 10 के भी यही हालात हैं। तो और दूसरी तरफ osmo action 3 की बात करें, वो भी 29 के आसपास सेल में और थोड़ा सा कम करेंगे तो वो लगभग 26 से सत्ताईस हजार रुपए के आसपास पहुंच जाएगा। तो अब इनमें से कौन सा सिलेक्ट करें, यहां पे सबसे बड़ा कंफ्यूजन है। आपका ये कंफ्यूजन भी अभी दूर कर देते हैं। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि up to hero 10, GoPro hero 7, 8, 9, 10 अगर आपको सत्ताईस हजार रुपए तक मिल रहे हैं तो मत लेना। क्यों नहीं लेना? क्योंकि osmo action 3 आपको सत्ताईस हजार रुपए के आसपास मिल जाएगा इस सेल में। उसकी लो लाइट परफॉर्मेंस इन सब कैमराज से बहुत अच्छी है और यहां पे आपको कोई सब्सक्रिप्शन वगैरह भी लेना नहीं पड़ता। ऐप है, एक बार लिया, सब फ्री है। तो up to hero 10, skip all those, go for Osmo action 3। अगर आपको मिलता है छब्बीस सत्ताईस हजार रुपए के आसपास ले लेना, बेस्ट है। अब उससे थोड़ा सा आगे चलते हैं, इतनी दूर तो आ गए, अब थोड़ा सा क्या रह गया, अब तो प्रीमियम सेगमेंट पे पहुंच गए। और अबो थर्टी थाउजेंड तीन बड़े हाथी आ जाते हैं, इंस्टा थ्री सिक्सटी, gopro और DJI। अब यहां पे तीनों के अंदर तगड़े कैमराज इन्होंने लॉन्च किए हैं। पहली बात करते हैं इंस्टा थ्री सिक्सटी के बारे में। इंस्टा थ्री सिक्सटी थ्री सिक्सटी वीडियोज लेता है, परंतु उसके अंदर बहुत सारा डिस्टोर्शन मिलता है, तो इस वजह से आप उसको एडिटिंग करने में ही परेशान हो जाओगे। अगर आप इनिशियली अपने लिए कोई लेना चाहते हैं, एडिटिंग इतनी ज़्यादा आपको नहीं आती या उसमें आपको इतनी महारत हासिल नहीं है, तो अवॉइड दैट। उसके अलावा उसका लेंस भी थोड़ा सा फ्रजाइल रहता है क्योंकि बाहर की तरफ निकला हुआ है, तो वहाँ पे स्क्रैचेज वगैरह निकलेंगे तो प्रॉब्लम्स आएंगी, तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। क्योंकि यहाँ पे हम एक्शन कैमराज की बात कर रहे हैं और action camera का मतलब है रफ यूज, और रफ हैंडलिंग में इंस्टा थ्री सिक्सटी बेचारा नाराज हो जाएगा आपसे। अब बात करते हैं gopro 11 और gopro 12। gopro 11 और osmo action 3 लगभग सेम टाइप की क्वालिटी, सेम टाइप की फीचर्स आपको मिलेंगी। gopro के अंदर आपको एक थोड़ा सा एडवांसमेंट ये मिल जाती है कि आप उसके अंदर वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल दोनों टाइप के वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं, वहां पे एक ऐसा ऑप्शन मिलता है, जबकि osmo action 3 के अंदर ये ऑप्शन नहीं मिलता। बट यकीन मानिए उससे कोई फर्क आपको पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि आप वर्टिकल वीडियोज रिकॉर्ड करेंगे या हॉरिजॉन्टल वीडियोज रिकॉर्ड करेंगे, इतना ज्यादा डिफरेंस वहां पे नहीं आएगा। तो gopro hero 11 लें या osmo action 3 लें, तो वहां पे भी अगर आपको लो लाइट परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो आप osmo action 3 को ही प्रेफर कर सकते हैं। परंतु gopro hero 11 के प्राइस में आपको osmo action 4 भी मिल जाएगा, which is far better than gopro hero 11 and even gopro hero 12। तो वहां पे आप osmo action 4 को कंसीडर कर सकते हैं। आप gopro hero 12 लगभग चवालीस हज़ार रुपये या सेल के अंदर करें कि मैक्सिमम आपको 40,000 के अंदर मिलेगा। On the other hand Osmo Action 4 आपको 40,000 में एक पूरा कंबो पैक मिल जाएगा, जिसके अंदर तीन बैटरीज, हैंडल एंड सारी चीज़ें जो हैं वो इसके साथ मिल जाती हैं। और बहुत अच्छी वीडियो क्वालिटी है, लो लाइट में भी, डे लाइट में भी और हर जगह पे osmo action 4 की।
When the sun goes down, the action doesn't stop. Enhanced low-light imaging performance gives you night footage that's clear and ultra immersive.
इस वीडियो को मैं भी बहुत सारे gopro फैंस भी देख रहे होंगे, मैं उनको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं, बट जो रियलिटी है वो बता रहा हूं। gopro की कलर साइंस बहुत अच्छी है। अगर आप डे लाइट के अंदर वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं तो gopro की कलर बहुत अच्छे वहां पे मिलते हैं, बट फिर वही आता है osmo action 4 भी किसी मामले में कम नहीं है। तो इसलिए osmo action 3 and osmo action 4 with combo budget के अकॉर्डिंग बेस्ट ही रहेंगे इन सब के साथ। एंड आई थिंक अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। फिर भी कंफ्यूजन है नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख दीजिए, WhatsApp चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे टाइम टू टाइम मैं लिंक डालता रहूंगा। Instagram के ऊपर मुझे मैसेज करते रहिए, मेरी कोशिश है हर मैसेज का आपको जवाब दिया जाए ताकि सेल में आप एक बेटर action camera अपने लिए परचेज कर पाएं। And before the end of this video एक चीज मैं क्लियर करूं कि ये सिर्फ बजट के अकॉर्डिंग कैसे आप अपना action camera सेलेक्ट कर सकते हैं वो था। This video was only about action cameras. अलग-अलग टाइप के यूज के लिए कौन सा कैमरा आपके लिए परफेक्ट रहेगा, जैसे आपको डीएसएलआर लेना चाहिए या आपको action camera लेना चाहिए, मोबाइल कहाँ पे बेहतर रहेगा, वो एक डिफरेंट वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। उसके लिए भी आपका कोई भी क्वेश्चन या सुझाव हो, हमेशा की तरह नीचे कमेंट सेक्शन इसी काम के लिए बना हुआ है, भर दीजिए, मैं उसको पढ़ता रहूंगा और नेक्स्ट वीडियो में उन सब चीजों के बारे में बात होगी। Instagram के ऊपर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। So this was all about for the day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.